नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sumit और आज की इस video में हम देखने वाले हैं मारुति सुजुकी स्विफ्ट को। सो सामने की तरफ आप देख सकते हैं ये जो गाड़ी मेरे सामने खड़ी है ये मारुति सुजुकी स्विफ्ट का VDI model है, ऑटोमेटिक में ये गाड़ी है। और इस वाली गाड़ी में फ़िलहाल मारुति ने DISEL engine को डिसकंटिन्यू कर दिया है, लेकिन जिस रेंज में ये गाड़ी आती थी ये काफ़ी ज़्यादा डिमांडेड थी, काफ़ी ज़्यादा DISEL engine में इस गाड़ी की डिमांड थी। और इसकी प्राइसिंग की अगर बात करूँ तो सात लाख के आसपास इस गाड़ी की प्राइस इस इंजन के साथ बैठ जाती थी। तो सात लाख में मारुति VDI model में क्या क्या देता था आज की इस video में हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं गाड़ी के फ्रंट से। तो फ्रंट की तरफ से जो गाड़ी की Looks है ये काफ़ी ज़्यादा देखने में अट्रैक्टिव सी लगती थी और नॉर्मल आपको सुजुकी का लोगो सामने की तरफ ग्रिल पे ही देखने को मिल जाता था क्रोम फिनिश में। इस तरीके के कुछ गाड़ी के हेडलैम्प्स देखने को मिल जाते हैं, नॉर्मल हेलोजन टाइप हेडलैम्प है, इनमें किसी तरीके का कोई प्रोजेक्टर मारुति प्रोवाइड नहीं कराती थी। और जो बोनेट की लेंथ आप देख पा रहे हैं ये काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल हैचबैक्स की तुलना में लंबी थी। हालांकि अंदर की तरफ से आप किसी भी तरीके से बोनेट को देख नहीं सकते, लेकिन फिर भी थोड़ा सा कॉन्फिडेंट इस गाड़ी को चलाने में ये फील करवाती है। हम बात कर लेते हैं गाड़ी की साइड प्रोफाइल की बात। तो साइड से देखने में आपको मारुति सुजुकी स्विफ्ट कुछ ऐसी दिखती है और ये पीछे की तरफ जो डोर हैंडल दिख रहे हैं ये पर्सनली मुझे इसमें काफ़ी ज़्यादा पसंद आए थे। अल्ट्रोज में अब अब ये वाले आने लगे हैं, लेकिन उससे पहले ही मारुति सुजुकी स्विफ्ट ने ये चीज़ अवेलेबल करा दी थी, जिससे क्या है कि जो आपका जो कांच है पीछे का वो काफ़ी ज़्यादा वाइड खुलता है। बाकी गाड़ी में आपको 14 इंच के टायर देखने को मिल जाते हैं, ये काफ़ी मोटे और हाई प्रोफाइल के टायर हैं। और इस वाली गाड़ी में आपको अलॉय व्हील्स का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलता था, आपको स्टील रिम ही देखने को मिल जाते थे। बाकी जो व्हील कैप्स हैं गाड़ी के वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे इस वाली गाड़ी में लग रहे हैं। और साइड से ओवरऑल कुछ इस तरीके का काफ़ी अच्छा एरोडायनेमिक्स आपको लुक देखने को मिलता है। साथ ही साथ आपको ORVM पर इंडिकेटर्स का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। यहाँ पर कुछ निकल गया है, लेकिन कोई बात नहीं, चलो गाड़ी पुरानी है तो ये सारी चीज़ें होती रहती है। बाकी हाँ, मैं आपको गाड़ी की की दिखाना तो भूल ही गया। कुछ इस तरीके की आपको मारुति सुजुकी से एकदम सिंपल सी की प्रोवाइड हो जाती है, जिसमें कि आपको लॉक का और अनलॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और कुछ थोड़े से बजर वगैरह बजते हैं गाड़ी में। बाकी सिंपल एक दो बार आपके जो इंडिकेटर्स हैं, हेजार्ड लाइट हैं, वो ब्लिंक करती है। सो ओवरऑल साइड से कुछ इस तरीके का लुक है। अब हम बढ़ जाते हैं गाड़ी की पीछे की तरफ। सो पीछे की तरफ से आपको देखने में कुछ ऐसी लगती है, ऊपर की तरफ से आपको थोड़ी सी पतली दिखेगी और नीचे की तरफ से थोड़ी सी चौड़ी सी ये वाली गाड़ी ओवरऑल देखने को मिल जाती है। और पीछे भी जो एरोडायनेमिक्स है, जो तीखापन है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, अट्रैक्टिव सी लगती है गाड़ी की लुक देखने में।
बाकी अगर बात करूं गाड़ी की टेल लाइट्स के बारे में तो आपको कुछ इस तरीके की गाड़ी में टेल लाइट्स देखने को मिल जाती है। आपको उम्मीद होगी कि भाई इसमें एलईडी वगैरह या डीआरएल देखने को मिलेंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। Normal halogen bulb type headlamps हैं, टेल लाइट्स हैं सॉरी, जो कि आपको साइड प्रोफाइल पर भी थोड़ी सी कंटिन्यू होती है। और इसी में आपको साथ में रिवर्स पार्किंग लाइट और इंडिकेटर्स वगैरह सब कुछ अटैच्ड हैं एक ही यूनिट में। और बाकी जो पीछे की तरफ आप जो चार पार्किंग सेंसर्स देख पा रहे हैं ये एसेसरी का पार्ट है, ये गाड़ी में साथ में आपको नहीं आते हैं। और जैसा कि ये मिड वेरिएंट है, हायर वेरिएंट नहीं है, तो इसमें आपको रियर वाइपर, डिफोगर वगैरह कुछ भी देखने को नहीं मिलता। ऊपर की तरफ एक छोटी सी टेल लाइट ये है, जब ब्रेक वगैरह आप मारेंगे तो ये वाली लाइट जल जाएगी। बाकी आपको क्रोम में कुछ सुजुकी का ऐसा लोगो देखने को मिलेगा। और चलिए अगर हम पीछे की बात कर रहे हैं तो लगे हाथ डिक्की को खोल कर भी देख लेते हैं कि इसमें आपको कितना स्पेस देखने को मिल जाता है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले गाड़ी को अनलॉक करना पड़ेगा और, और जैसे ही आप गाड़ी से की को अनलॉक करते हैं, यहाँ पर नीचे की तरफ आपको एक बटन देखने को मिलेगा जिसे कि दबाने से आपका जो बूट है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर की को ठूसने का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। और ये जो बूट ओपन हो गया है, सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा मैशी सा है, लेकिन अगर स्पेस की बात करूं अपनी टियागो से कंपेयर करते हुए तो टियागो के बराबर ही मुझे लगभग देखने को मिला है, कोई ख़ास कम ज़्यादा का फ़र्क नहीं पड़ा। और एक दो लीटर का कम ज़्यादा का फ़र्क होगा तो उतने में आप कौन सा बड़ा भारी सामान रख लेंगे। बाकी फिट एंड फिनिश जो आप देख पा रहे हैं गाड़ी की, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, कोई ख़ास ज़्यादा इसमें आपको पैनल गैप्स देखने को नहीं मिलते। हम बंद कर देते हैं बूट को और साइड की तरफ से आपको मैं दिखा देता हूँ कुछ इस तरफ से, तो कुछ ऐसा लुक आपको देखने को मिलता है। और पीछे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर पेट्रोल कैप वगैरह है। अब मैं थोड़ी सी बात करूँ गाड़ी की ground clearance और साथ ही साथ बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो आप देख सकते हैं नीचे की तरफ से ये जो पतरे वतरे हैं छोटे मोटे निकल रहे हैं और एकदम मतलब क्या ही बोलूँ मैं, अब कोई शब्द नहीं है। हालांकि शीट वगैरह से रिलेटेड इस वाली गाड़ी में कोई इशू अभी तक आया नहीं है। बाकी जो डोर की क्वालिटी है बंद करने पर वो काफ़ी ज़्यादा हल्की मुझे इस गाड़ी में लग रही है अपनी टियागो से अगर कंपेयर करूँ तो। उसके जो गेट हैं काफ़ी ज़्यादा हेवी हैं, लेकिन इसके थोड़े से मुझे हल्के लग रहे हैं। सो ओवरऑल आपको कुछ इस तरीके की लुक देखने को मिल जाती है। ऊपर की तरफ आपको एक एंटीना भी देखने को मिल जाता है। चलिए काफ़ी बात कर ली गाड़ी के बाहर से, अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। और ड्राइविंग सीट पर बैठने के बाद आपको कुछ इस तरीके से इस गाड़ी का स्टीयरिंग फ्लैट बॉटम देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको इंफोटेनमेंट से रिलेटेड कंट्रोल, यहाँ पर आपको जो हेडलैम्प्स है उसके कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। इस तरफ आपको वाइपर के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। और जो इनकी क्वालिटी है जस्ट इनफ, मतलब कि ठीक ठाक लग रही है। ये है गाड़ी का कुछ गियर लीवर और उसके आगे यहाँ पर आपको स्पेस देखने को मिल जाता है जिसमें आप मोबाइल वगैरह अपना रख सकते हैं। ये आपको नॉर्मल कन्वेंशनल टाइप एसी के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं और इसमें जो सर्कुलेशन अभी भी गाड़ी को स्लाइड मतलब कि इस इन्हें स्लाइड करके जो है कंट्रोल करना पड़ता है। ये कुछ स्टीरियो है पायनियर का, नॉर्मल साउंड निकालता है। और ये है गाड़ी के एसी विंड्स जो कि आपको नॉर्मल सुजुकी की गाड़ी में देखने को मिल जाते हैं। प्लास्टिक क्वालिटी ठीक ठाक है। ये है ग्लव बॉक्स जिसमें आप काफ़ी सारा सामान अपने कागज़ पत्थर वगैरह रख सकते हैं। काफ़ी प्रैक्टिकल है, कोई भी अंदर की तरफ उसमें लैंप या कूल्ड वाला सिस्टम नहीं है। बाकी अगर ड्राइवर के लिए लेग स्पेस की बात करूँ तो कहीं पर भी आपके कोई पैर वगैरह अड़ते नहीं है, काफ़ी कंफर्टेबली आप पेडल्स में स्विच कर सकते हैं। और जो गियर लीवर है ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का मुझे लगा गियर लीवर तो इस गाड़ी का, और इजीली आप शिफ्ट कर सकते हैं, काफ़ी स्मूथ है, आप मैनुअल में भी शिफ्ट कर सकते हैं। बाकी ये है गाड़ी का हैंड ब्रेक और इसकी क्वालिटी थोड़ी सी और बढ़ सकती थी। और भाई कुछ इस तरीके से हैं गाड़ी के I R V M, जिन्हें आपको मैनुअली ऊपर नीचे करना पड़ेगा डे नाइट में। और ये हैं गाड़ी के सनवाइज़र जो कि काफ़ी ठीक ठाक हैं, धूप से आपको बचा लेंगे। पैसेंजर साइड में आपको सनवाइज़र्स में एक वैनिटी मिरर भी देखने को मिल जाता है जिसमें कि आप अपना चेहरा वगैरह देख सकते हैं। गाड़ी की जो केबिन लाइट है ये सामने की तरफ प्लेस्ड है और इनके ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको माइक वगैरह है शायद मेरे हिसाब से। बाकी ये बीच में होती तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। पीछे की तरफ हम चल लेते हैं तो पीछे की तरफ जैसे ही आप जाएंगे जो सीट क्वालिटी है स्विफ्ट की वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, काफ़ी कंफर्टेबल है, अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है और जो बम्प है वो भी इसमें टियागो से थोड़ा सा कम है। सो स्पेस के मामले में आपको टियागो से एक लेवल ऊपर ही आपको देखने को मिलेगी। और पर्सनली मुझे ये जो डोर हैंडल्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। पैसेंजर इन्हें क्या बोलते हैं I don't know. बाकी इस टियागो में ठक से करके अंदर जाते हैं, लेकिन इस वाली में काफ़ी स्मूथली ये इनकी डिलीवरी होती है। बाकी आगे की सीट मेरे हिसाब से एडजस्टेड है, आप लेग रूम देख सकते हैं पीछे वाले पैसेंजर को कितना मिल रहा है। बाकी इस वाली गाड़ी में जो सीट कवर हैं ये आफ्टर मार्केट लगवाए हुए हैं, तो कुछ कह नहीं सकते इनकी कंफर्ट बढ़ी है या घटी है। लेकिन आपको पीछे की तरफ जो नॉन एडजस्टेबल हेड रेस्ट देखने को मिल जाते हैं, कोई भी हैंड रेस्ट इस वाली गाड़ी में आपको देखने को नहीं मिलता है। और सामने की तरफ से अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरी हाइट जो है पाँच फुट के लगभग है और जो हेडरूम है ये भी मुझे काफ़ी ज़्यादा मिल रहा है, एक मुट्ठी से थोड़ा सा ज़्यादा ही मुझे मिल रहा है। सो स्पेस गाड़ी में काफ़ी अच्छा है। रियर डोर्स की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आप एक एक लीटर की जो बॉटल है ये आराम से रख सकते हैं। पीछे की तरफ भी थोड़ा सा स्पेस दिया हुआ है। चारों पावर विंडो आपको मैं देखने को मिल जाते हैं और ये जो डोर लॉक अनलॉक करने का ये वाला जो सिस्टम ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। मेरी वाली टियागो में भाई वो खटके ऊपर नीचे करते ही रहो। सो ये बात कर ली हमने टोटल गाड़ी के interior के बारे में, काफ़ी अच्छे हैं। जिस प्राइस पॉइंट पर ये गाड़ी आती है, बस थोड़ी सी बिल्ड क्वालिटी बढ़ जाए तो काफ़ी अच्छी है। अब बात कर लेते हैं गाड़ी के इंजन के बारे में, लेकिन पहले मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया, वो ये था कि जो ग्लास है, इसका जो विंडो ग्लास है, ये पूरा पूरा नीचे की तरफ डाउन होता है, कुछ भी आपको छूटा हुआ नहीं मिलता, जैसा कि टियागो में थोड़ा सा रह जाता है। और जो स्पीड है ऊपर नीचे होने की इसकी ग्लास की, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, स्मूथली इसका जो ग्लास का अप शिफ्ट लोअर शिफ्ट है वो काम करता है। सो अब देख लेते हैं हम गाड़ी के इंजन के बारे में, जो कि इसका मेन हाईलाइट है, जिसके लिए मैं ये गाड़ी आपको दिखाना चाहता था, क्या माइलेज देती है क्या नहीं देती है। सो इसके एमआईडी में मैं अभी आपको दिखाऊं तो कुछ इस तरीके का गाड़ी का एमआईडी दिखता है और एमआईडी में आपको यहाँ पर माइलेज वगैरह शो करता है। ये गाड़ी अभी इकतालीस हज़ार के लगभग चली हुई है टोटल। आप देख सकते हैं कि जो सबसे हाईलाइट पॉइंट है इस वाली गाड़ी का वो है इस इंजन का माइलेज। आप देख सकते हैं एमआईडी में फ़िलहाल यहाँ पर अट्ठाईस दशमलव चार का माइलेज ये गाड़ी शो कर रही है, लेकिन रियल लाइफ में आराम से तीस के लगभग ये DISEL engine आपको माइलेज दे देता है। एक तरीके की mileage machine है ये वाला DISEL engine. और जो DISEL engine है उसके लिए ही स्विफ्ट को लोग बाग खरीदते थे, क्योंकि पेट्रोल का रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है और यहाँ पर लोग बाग इंडिया में माइलेज के भूखे हैं। बाकी हम फटाफट से गाड़ी के इंजन की ज़रा मैं आवाज़ आपको दिखा दूँ। हम न्यूट्रल में हैं और मैं गाड़ी के इंजन को स्टार्ट कर लेता हूँ और अब हम आगे की तरफ चल के देख लेते हैं कि इंजन थोड़ा सा आवाज़ कैसा करता है। अंदर की तरफ जो इंसुलेशन है वो तो काफ़ी अच्छा है और बाहर की तरफ से अगर मैं आपको DISEL engine का थोड़ा सा इसका आवाज़ सुनाऊँ,
कुछ इस तरीके से ये आवाज़ करता है।
सो ये था भाई मारुति सुजुकी DISEL engine की आवाज़। बाकी सबसे अच्छी चीज़ मुझे इस गाड़ी में जो लगी वो है इस गाड़ी का माइलेज। इतना माइलेज आजकल की बाइक्स भी नहीं देती जितना ये माइलेज इंजन निकाल के दे देता है। बाकी ये थी ऊपर की तरफ पैडिंग, जो इंसुलेशन है काफ़ी अच्छा है गाड़ी का। सो ये थी Maruti Suzuki Swift VDI diesel 1.2 litre DDIS engine के साथ। सो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब जरूर करिएगा इस वाले चैनल को, अगर आप कार बाइक से रिलेटेड वीडियोस मुझसे देखना चाहते हैं तो। बाकी भाई आठ दस हज़ार सब्सक्राइबर जल्दी से कर दो, मेरा भी वीडियो बनाने में मन लगा रहेगा। बाकी मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।